हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल study material पे। फ्रेंड्स, आज की आपकी जो merathon क्लास होने वाली है वो रहेगी आपकी english padagogy की क्लास। पंद्रह नंबर की तैयारी आज की इस वीडियो से कंप्लीट होने वाली है, जिसमें आपसे पैसेज भी पूछा जाएगा, बाकी सारी आपकी english pedagogy के क्वेश्चन होंगे। इससे पहले आपने नहीं देखी तो मेरी सीडीपी साइकोलॉजी की merathon क्लास जरूर देखिए। तीस नंबर की तैयारी मैंने आपकी दो वीडियोज़ में कवर करा रखी है। दो तीन टॉपिक ऐसे हैं जो वहाँ से उन merathon क्लासेज में नहीं है, लेकिन मैंने प्लेलिस्ट में वो टॉपिक भी डाल रखे हैं। Htet 2023 प्लेलिस्ट आप चेक करना, वहाँ पे आपको मेरी सीडीपी साइकोलॉजी की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे वो टॉपिक भी आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आपका मनोवैज्ञानिक का जो सिद्धांत है, क्रिया प्रस्तुत का सिद्धांत, पावलोव का सिद्धांत, ठीक है, थॉर्नडाइक का सिद्धांत, उसी के साथ एक दो वीडियो और है, जैसे कि आपका सिगमंड फ्रायड हो गया, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत जिन्होंने दिया था। तो ये तीन चार वीडियो और हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। Htet 2023 CDP psychology study material playlist आप चेक करोगे, वहाँ पे ये टॉपिक भी आपको मिल जाएंगे। बाकी जितने भी टॉपिक हैं सीडीपी साइकोलॉजी के अंदर जो तीस नंबर की तैयारी में पूछे जाते हैं prt, tgt, pgt लेवल में, वो सारे merathon क्लास में आपको मिल जाएंगे। दो merathon क्लास डाली थी, ठीक है, सीडीपी साइकोलॉजी की, उसमें मैंने ओवरऑल सारे टॉपिक आपको कवर करा दिए हैं। दो तीन घंटे में आपकी कंप्लीट सीडीपी साइकोलॉजी हो चुकी है। आज की जो merathon क्लास रहेगी english pedagogy की रहेगी, और इससे पहले एक हिंदी padagogy की भी डाल दी है, जिसमें एक ही वीडियो में जो हिंदी padagogy के टॉपिक थे सारे कवर हो चुके हैं। आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो भी ज़रूर देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। merathon क्लासेस की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में आपको सारी क्लासेज अवेलेबल हो जाएंगी। ठीक है, तो आज की इस वीडियो को हम शुरुआत करेंगे। फ्रेंड्स, उसी के साथ बता दूं, बहुत सारे बच्चे नोट्स के लिए बोल रहे थे, तो एक WhatsApp नंबर मैं दे रही हूँ। ये WhatsApp नंबर seventy nine eighty eight zero eight seven seven four eight, ये WhatsApp नंबर है। ठीक है, आपको क्या करना है, इस WhatsApp नंबर पे मैसेज करना है। जैसे ही आप मैसेज करते हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा फ्रेंड। ठीक है, जैसे ही आप हंड्रेड रुपीज़ पे करते हो, मैं तुरंत आपको जो मेरे पास नोट्स हैं, merathon क्लासेस के जो नोट्स हैं कंप्लीट रिवीजन के लिए सीडीपी साइकोलॉजी के, हिंदी padagogy के और english pedagogy के, मैं आपके पास तुरंत सेंड कर दूंगी। ठीक है, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा इन सारी चीज़ों के लिए। तो अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जिसको भी नोट्स चाहिए, बार बार कमेंट कर रहे थे बच्चे, तो आप इस WhatsApp नंबर पर कमेंट करना, मैसेज करना, तो मैं आपको जो नोट्स हैं अवेलेबल करा दूंगी। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसी के साथ मैं बता दूं, बाकी जो आपके सब्जेक्ट हैं उनकी क्लासेस भी आपको प्रोवाइड होंगी। ठीक है, merathon क्लासेस के माध्यम से आपका कंप्लीट रिवीजन होगा और आप तैयारी करते हैं इस चैनल के माध्यम से तो htet का एग्जाम भी आपका हंड्रेड परसेंट पास हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको वही कंटेंट उठाया है जो आपके syllabus में आएगा। ठीक है, तो एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें हैं, एग्जाम से पहले जो की जाती हैं, और स्मार्ट स्टडीज़ को बोल सकते हो आप। merathon क्लासेस के माध्यम से आप कम समय में बेहतरीन तैयारी कर सकते हो। तो चलिए आप वीडियो की शुरुआत करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना। english pedagogy में सबसे पहला जो टॉपिक रहेगा आपका वो यही रहेगा, language can be acquired in two way. जो लैंग्वेज होती है फ्रेंड्स आपकी एक्वायर्ड की जाती है दो तरीके से, एक होता है लैंग्वेज एक्विजिशन, एक होता है लैंग्वेज लर्निंग। लैंग्वेज एक्विजिशन क्या होता है, भाषा अर्जन, और लैंग्वेज लर्निंग आपका क्या हो जाएगा, भाषा अधिगम। ठीक है, जो हिंदी में भी ये सेम टॉपिक हम कर चुके हैं। ठीक है, हिंदी english में सेम ही टॉपिक है, वो हिंदी में थी english में। मैं दोनों तरीके से आपको समझाऊंगी जिससे हिंदी का भी दोबारा से रिवीजन हो जाए और हिंदी में आपका english का रिवीजन हुआ तो, तो सारी चीज़ें रहेंगी। मैं कोशिश करूंगी सारे टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ जाए।
देखिए आपके जो मेन पॉइंट रहेंगे किसके, लैंग्वेज एक्विजिशन के। सबसे पहले मैं आपको समझा देती हूँ लैंग्वेज एक्विजिशन और लैंग्वेज लर्निंग होता क्या है ना, जिससे आपको कन्फ्यूजन ना रहे। भाषा अर्जन वही रहेगा, लैंग्वेज एक्विजिशन वही रहेगा। ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जो कैसे अपने परिवार से ही सीखी जाती है ना, आसपास के वातावरण से परिवार में रहकर बच्चा सीखता है। इसमें जो है इमिटेशन के माध्यम से सीखते हैं, अनुकरण के द्वारा इस भाषा को सीखते हैं। ये प्राकृतिक होती है, ठीक है, नेचुरल प्रोसेस होता है। तो ये जो आपके घर परिवार में बच्चा सीखता है, जैसे आपने देखा होगा आपके, आपका परिवार है, आपका जो बच्चा है तो वही भाषा बोलना सीख जाता है जो आप बोलते हैं। आप देखोगे जैसे अमेरिका है तो वहाँ पे इंग्लिश बोली जाती है, तो उनके बच्चे भी जन्म होने के बाद जैसे जैसे भाषा बोलना स्टार्ट करते हैं तो वो भी इंग्लिश में ही टॉकिंग करते हैं ना। तो इस तरह से जैसा इन्वायरमेंट होगा और जो भाषा लैंग्वेज हमारी जो परिवार में फैमिली में बोली जाएगी, ठीक है, तो वही बच्चे सीखते हैं। तो भाषा एक्विजिशन वो होती है जो आपकी मातृभाषा होती है, जो आपके परिवार में बोली जाती है। क्लियर है? तो इसके कुछ मेन पॉइंट होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली आपसे पूछे जाएंगे। जो आपके लैंग्वेज एक्विजिशन है क्या है, एक नेचुरल प्रोसेस है, प्राकृतिक रूप से सीख जाते हैं, उसके लिए आपको कोई भी एफर्ट नहीं करना पड़ता है ना, नेचुरल प्रोसेस हो जाएगा। It is unconscious process है, क्या है अनकॉन्शियस प्रोसेस, एक ये क्या हो, एक अचेतन प्रक्रिया होती है। और उसी के साथ it refer to the first language acquisition rather than a second language. सबसे पहली जो लैंग्वेज होती है वो आपकी यही होती है जो अपने परिवार से आप सीखते हो ना, ये आपकी फर्स्ट लैंग्वेज हो जाएगी। और इसके बाद सेकंड लैंग्वेज जो है आप सीखते हो, जैसे कि आप स्कूल में जाते हो वहाँ पे आपको सेकंड लैंग्वेज सिखाई जाती है, जैसे इंग्लिश हो गई, संस्कृत हो गई, अन्य भाषाएं हो गई, है ना। तो फर्स्ट लैंग्वेज आपकी वो रहेगी जो आपको परिवार से आपने सीखी होगी, जो आपकी मदर टंग होगी, तो वो आपकी फर्स्ट लैंग्वेज होगी। उसके बाद आप सेकंड लैंग्वेज सीखते हो। Through the acquisition process learner acquire knowledge automatically. यहाँ पे क्या होता है, जो बच्चा भाषा एक्वायर कर रहा है, अर्जित कर रहा है, वो ऑटोमेटिकली वो सीख जाता है। उसके लिए कोई भी एफर्ट नहीं करना पड़ रहा, ना उसको कोई बुक वगैरह पढ़नी पड़ रही है, ना ही कोई ग्रामर के रूल पढ़ने पड़ रहे हैं, ना वो किसी से सीख रहा है, वो देख रहा है, अनुकरण कर रहा है, कॉपी कर रहा है, चीज़ों को कवर कर रहा है ना, ऑटोमेटिकली वो उस भाषा को सीख जाता है। Does not use grammatical rule, है ना, कोई भी किसी प्रकार के ग्रामर, ग्रामर के रूल वो नहीं रट रहा है, ना पढ़ रहा है। फोकस ऑन प्रैक्टिकल नॉलेज, तो यहाँ पे प्रैक्टिकल जो नॉलेज होती है उस पर डिपेंड होती है हमारी ये जो आपकी लैंग्वेज एक्विजिशन होती है, प्रैक्टिकली होती है, बिल्कुल इनफॉर्मल सिचुएशन होती है। ये मेन पॉइंट आपको जरूर याद रखना। उसके बाद आपका लास्ट पॉइंट रहेगा main requirement is a communication environment. तो आपको क्या करना है, आपका जो इन्वायरमेंट होना चाहिए कैसा होना चाहिए, कम्युनिकेशन होना चाहिए, क्लियर है। तो अच्छी भाषा का यूज होना चाहिए जिससे बच्चा क्या है अनुकरण के माध्यम से ईजिली उस चीज़ को सीख ले। तो जो आपका इन्वायरमेंट कैसा होना चाहिए, कम्युनिकेशन इन्वायरमेंट होना चाहिए। तो ये आपके मेन पॉइंट हो जाएंगे किसके, लैंग्वेज एक्विजिशन के, क्लियर है। उसके बाद चलते हैं लर्निंग। तो लर्निंग क्या होती है, भाषा अधिगम हिंदी में कहेंगे, ठीक है। और ये वही भाषा होती है जो आपको परिवार से अलग होकर आप सीखते हो, ठीक है, जो स्कूल में सिखाई जाएगी, जिसके लिए आपको अफेक्ट करने पड़ेंगे, है ना, जिसके लिए आपको बुक खरीदनी पड़ेगी, ग्रामर पढ़नी पड़ेगी, तो भाषा अधिगम वही हो जाएगी आपकी, लर्निंग भाषा जो रहेगी वही रहेगी, ठीक है। इसके भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आप समझ लेना। तो इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो रहेंगे, सबसे पहला जो पॉइंट रहेगा वो रहेगा learning is a systematical process. वो उसमें कोई आप किसी प्रकार का नेचुरल प्रोसेस था जो हमने लैंग्वेज एक्विजिशन की थी, लेकिन यहाँ पे आपका क्या है, सिस्टम से चीज़ें चलेंगी, है ना, यहाँ पे सिस्टम से चीज़ें चलती हैं। It is a gradual process रहेगा, कॉन्शियस प्रोसेस है। तो ये प्रोसेस आपको जरूर याद रखने हैं कि आपके आपसे ऐसे पूछे जाएंगे एग्जाम में कि आपसे लर्निंग के बारे में पूछ लिया जाएगा और यहाँ पे आपको जैसे कि इनमें से कौन सा प्रोसेस नहीं है, ठीक है, आपसे नहीं पूछ लिया जाएगा तो आपको दे दिया जाएगा, एक तो दे दिया जाएगा लर्निंग जो है सिस्टमेटिकल प्रोसेस है, और एक दे दिया जाएगा ग्रेजुअल प्रोसेस है, एक दे दिया जाएगा कॉन्शियस प्रोसेस है, एक दे दिया जाएगा नेचुरल प्रोसेस है। तो वहाँ पे नहीं पूछा है ना तो नेचुरल प्रोसेस हो जाएगा, ये नहीं है, क्लियर है। तो आपको ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। उसके बाद आपका everyone have a different rate of learning, तो यहाँ पे everyone has a different rate of learning, यहाँ पे लर्निंग सीखने का डिफरेंट डिफरेंट रेट होता है हर एक लर्नर के लिए। ऐसा नहीं है कि कोई तो इसको जो है आसानी से सीख लेता है, थोड़ा उसको कम अफर्ट करना पड़ा, किसी को बहुत ज़्यादा अफर्ट करने पड़ते हैं। तो इसके एवरी वन का क्या हो जाएगा, हैज़ ए डिफरेंट रेट होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट रेट होते हैं लर्निंग के लिए। उसके बाद है learning modify the existing knowledge experience and and behaviour. अगला जो पॉइंट रहेगा motivation decided learner speed and intensity of learning, use the grammatical rule of vocabulary और फॉर्मल सिचुएशन। तो ये मेन पॉइंट आपको याद रखना है, फॉर्मल सिचुएशन है, ग्रामर के यहाँ पे रूल रूल्स आपको पढ़ने पड़ते हैं, वोकैब पढ़नी पड़ती है, सारी चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। तो ये आपको याद रखना है कौन कौन से प्रोसेस रहेंगे आपके किसमें, लर्निंग जो लैंग्वेज रहेगी उसमें। तो ये मेन मेन पॉइंट मैंने आपको करा दिए हैं, पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, क्या चीज़ें आपकी लैंग्वेज एक्विजिशन से रहेंगी, क्या चीज़ आपकी लैंग्वेज लर्निंग से रहेंगी। आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हुए होंगे। अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ लर्निंग। तो टाइप्स ऑफ लर्निंग क्या होते हैं, अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ लर्निंग, ठीक है। तो पहला जो टाइप्स रहता है वो मोटर लर्निंग होता है, दूसरा जो टाइप होता है वर्बल लर्निंग, और तीसरा जो टाइप होता है कंसेप्चुअल लर्निंग। हिंदी में मैंने करा रखे हैं, आपको याद हो तो, जिसने हिंदी Pedagogy क्लास नहीं देखी वो जरूर देखे, ठीक है। मोटर लर्निंग वही आपकी जो हिंदी में किए थे क्रियात्मक अधिगम, ठीक है, और वर्बल वही शाब्दिक हो जाएंगे, वाचिक अधिगम, और विचारात्मक कॉन्सेप्चुअल हो जाएगा। तो ये आपके हिंदी में भी सेम थी, इंग्लिश में भी सेम ही है ना, तो ये आपको याद रखनी है। मोटर लर्निंग में क्या हो जाएगा, मोटर लर्निंग में आपकी बॉडी मूवमेंट करती है, वॉकिंग हो गया, ड्राइविंग हो गया, क्लाइंबिंग हो गया, ठीक है। और जैसे कि हिंदी में क्रियात्मक अधिगम में सीखने के लिए क्रियाओं के स्वरूप और क्रियाओं की गति पर ध्यान दिया जाता है ना, शाब्दिक या वाचिक अधिगम वर्बल लर्निंग जिसको कहते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें आपका क्या होता है, जैसे चित्र हो गई है ना, पिक्चर हो गई, शब्दों पर, स्पीकिंग पर, पिक्चर पर, सिंबल पर, साइन पर, है ना, हिंदी में भी सेम है, अंकों पर, उनके माध्यम से सीखना आपका वर्बल लर्निंग होता है। तो यहाँ पे हम सिंबल्स की हेल्प से सीखते हैं, पिक्चर की हेल्प से सीखते हैं, साइन स्पीकिंग की हेल्प से सीखते हैं, तो वो वर्बल लर्निंग के अंतर्गत आएंगी। कंसेप्चुअल लर्निंग क्या हो जाएगी, विचारात्मक अधिगम इसको हिंदी में कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें मेंटल प्रोसेस में थिंकिंग, रीजनिंग और इंटेलिजेंस होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, दैनिक जीवन के अनुभवों को देखकर या सुनकर उन पर विचार करके हम सीखते हैं। तो ये जो होती है कंसेप्चुअल होती है, ठीक है। तो जैसे थिंकिंग हो गया, सोचना विचारना हो गया, रीजनिंग होगी, तर्क वितर्क हो गया, इंटेलिजेंस होगी, तो ये सारी चीज़ें आपकी विचारात्मक अधिगम में आ जाएंगी, मतलब कॉन्सेप्चुअल लर्निंग में आ जाएंगी। दोनों तरीके से बता रही हूँ, आई होप कि आपको पॉइंट क्लियर हो रहे होंगे। आगे रहेगा आपका theory of learning acquisition, concept of Chomsky, Jean पियाजे। देखिए भाष, ये जो आपकी रहेंगी ना english pedagogy और हिंदी Pedagogy, तो इसमें जो ये लैंग्वेज पे डिपेंड है, दोनों सिद्धांत चॉम्स्की का और जीन पियाजे का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो सिद्धांत है आपके आपकी सीडीपी साइकोलॉजी में भी पूछे जाएंगे, और इन दोनों के सिद्धांत आपके क्या हैं, आपकी हिंदी Pedagogy और english pedagogy में। तो इन दोनों ही जो आपके मनोवैज्ञानिक हैं, ठीक है, इनको दोनों की नॉलेज आपको होनी चाहिए। मैं फिर से एक बार यहाँ पे रिपीट कर दूंगी और इन्होंने क्या कहा था भाषा पर, लैंग्वेज पर क्या इनके विचार रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूंगी। देखिए सबसे पहले यहाँ पे प्याजे के बारे में है। प्याजे वाज ए स्विस बायोलॉजिस्ट होंगे, फिलोसफर एंड साइकोलॉजिस्ट होंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले बता दिया था जीन प्याजे के बारे में, इन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी दी थी, ठीक है, स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। और he is also known as the father of child psychology. Father हैं किसके? चाइल्ड साइकोलॉजी के, आपको याद रखना है। फादर ऑफ चाइल्ड साइकोलॉजी किसको कहा गया है? तो वो जीन प्याजे को कहा गया है। अकॉर्डिंग टू प्याजे, प्याजे के अनुसार child start learning with adoption. तो देखिए इन्होंने क्या बताया था, अडॉप्शन मीन्स उसमें हमने पढ़ा था अनुकूलन, ठीक है। तो अडॉप्शन होता है वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना। तो इनका ये कहना है कि जो बच्चे होते हैं वातावरण के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। तो ठीक है, तो इनकी दो प्रक्रियाएँ थी, वो थी आपकी एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। एसिमिलेशन में क्या होता है? एसिमिलेशन में होता है जो पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ा जाता है, तो वो एसिमिलेशन होता है। और एकोमोडेशन उसको कहेंगे जिसमें क्या होता है, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन किया जाता है। तो इन दो प्रक्रियाओं के माध्यम से बच्चा भाषा को सीखता है, ठीक है। तो इन्होंने दो प्रक्रियाएं बताई थी, एसिमिलेशन और आपकी एकोमोडेशन। अनुकूलन अडॉप्शन वो होता है जो वातावरण के अनुसार अपने आप को ढाल लेना, वो आपका अडॉप्शन होता है। तो इन तीनों चीज़ों के नाम अगर आपके आते हैं तो किसके द्वारा दिए गए थे? ये जीन प्याजे के द्वारा दिए गए थे। कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी इन्होंने दी थी, स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट हो जाएँगे आपके इनके अनुसार। उसके बाद है method of teaching grammar. Method of teaching grammar में क्या क्या आते हैं आपके? इंडक्टिव मेथड और डिडक्टिव। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं हो सकता कि Pedagogy में ये दो मेथड ना पूछे जाएँ, ठीक है। और यही मेथड आपके इंग्लिश में पूछे जाते हैं और यही आपके सीडीपी साइकिल। चार से पाँच नंबर दिला देंगे, ये दोनों ही मेथड इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझेंगे, ठीक है। एक बार मैं पढ़ाऊंगी, आप कभी नहीं भूलोगे इन दोनों ही मेथड्स को। पहला है इंडक्टिव मेथड। इसमें क्या होता है, in this method rules are derived by study studying experience, example and experimentally directly. इसमें क्या है, स्टडी की जाती है एक्सपीरियंस पे, एग्जाम्पल पे और उसके आपके जो प्रयोग हैं, एक्सपेरिमेंट हैं उन पे स्टडी की जाती है। और स्टडी करने के बाद जो नियम निकाला जाता है, ठीक है, वो आपका जो नियम है वो चलता है आपका एग्जाम्पल टू रूल, ठीक है। मतलब पहले बच्चों को एग्जाम्पल दिए जाते हैं और फिर रूल समझाए जाते हैं। कैसे? जैसे कि आपको बच्चों को लैंग्वेज सिखानी है, इंग्लिश ग्रामर सिखानी है, क्लियर है। तो जैसे कि आपको क्या करना है, लैंग्वेज सिखानी है, बच्चों को लैंग्वेज सिखानी है, इंग्लिश लैंग्वेज सिखानी है। तो आप क्या करोगे, बच्चों को पहले का एग्जाम्पल दोगे, ठीक है। एग्जाम्पल देने के बाद आप उसमें से बताओगे बच्चा बेटा ये आपका क्या है, सब्जेक्ट है, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट है। इस तरह से बच्चे को नॉलेज दोगे। उसके बाद आप नियम समझाओगे कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा, इसमें हेल्पिंग वर्ब का इस तरह से यूज हुआ था। तो यहाँ पे पहले बच्चों को क्या दिया जा दिया गया, एग्जाम्पल दिया गया, उसके थ्रू बच्चों को चीज़ें समझाई गई और उसके बाद उसको रूल्स पे ले जाया गया। तो एग्जाम्पल टू रूल चलती है, ठीक है। ये विधि जो आपकी रहेगी इंडक्टिव जो मेथड रहेगा, एग्जाम्पल टू रूल चलता है। ये आपका स्टूडेंट सेंटर्ड होता है, ठीक है, आपको याद रखना है, चाइल्ड सेंटर्ड बोल सकते हैं, स्टूडेंट सेंटर्ड बोल सकते हैं। तो यहाँ पे बच्चे को ही केंद्र बिंदु मान के शिक्षा दी जाती है, जो कुछ भी है बच्चा ही है भाई, उसी को केंद्र बिंदु मान के शिक्षा दी जाएगी। और उसी के साथ मैं बता दूं, ये एक साइकोलॉजिकल मेथड होता है। कैसा मेथड होता है? साइकोलॉजिकल मेथड होता है और लर्निंग बाय डूइंग पर काम करता है, मतलब करके सीखने पर बल देती है ये विधि। तो इंडक्टिव मेथड में आपको ये याद रखना है, ठीक है। और इसके मनोवैज्ञानिक कौन है? अरस्तु हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। एग्जाम्पल टू रूल चलती है हमारी ये विधि, क्लियर है। उसके बाद आपकी डिडक्टिव मेथड इंडक्टिव की बिल्कुल विपरीत होती है, उल्टी होती है। In this method the student of first given the knowledge of the rule, then the rules are ex- explained by giving an example. This method is called teacher centered method, is uh, which the teacher teaches all the rules. देखो इसमें ये क्या था, स्टूडेंट सेंटर थी, ये, ये होती है आपकी टीचर सेंटर।
इसमें हम कैसे चल रहे थे, एग्जाम्पल टू रूल चल रहे थे, है ना। तो इसमें हम चलेंगे रूल टू एग्जाम। इसमें क्या होता है, सबसे पहले जो टीचर होता है सबसे पहले जो है रूल्स पढ़ा देता है ना, जैसे बता दिया प्रेजेंट कंटिन्यूस का टेंस बता दिया, फ्यूचर कंटिन्यूस बता दिया, इस तरह से टेंस बता दिए पहले, और उसके बाद उनके उन, उनको समझने के लिए एग्जाम्पल दिए। तो ये क्या होती है, टीचर अपने मन से करता है, जो कुछ भी करता है पहले क्या करेगा, बच्चों को रूल समझाएगा फिर एग्जाम्पल देगा। तो ये एक टीचर सेंटर्ड विधि हो जाती है, टीचर्स सेंटर्ड विधि होती है। क्लियर है? आई होप ये क्लियर हो रहे होंगे आपको ये पॉइंट। अगर हो रहे हैं तो अभी लाइक कर दीजिए और कमेंट कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें समझ में आई। जो आपकी इंडक्टिव मेथड होता है वो डिडक्टिव के उल्टा होता है। इंडक्टिव में एग्जाम्पल टू रूल चलते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड होती है, साइकोलॉजिकल जो है मेथड होता है ये, ठीक है। इसमें जो है स्टडी की जाती है, एक्सपीरियंस एग्जाम्पल एक्सपेरिमेंट का, और एक रूल निकाला जाता है और एग्जाम्पल टू रूल फिर चलते हैं। क्लियर है। और इसमें डिडक्टिव में उल्टा होता है, ये टीचर सेंटर्ड होती है। इसमें पहले रूल्स दिए जाते हैं, पहले रूल्स समझा दिया, प्रेजेंट टेंस समझा दिया, उसके बाद उसके प्रेजेंट टेंस पे उसको उसने क्या किया, एग्जाम्पल दिए। तो ये उल्टी होती है इंडक्टिव के। तो ये दोनों मेथड आपको याद रखने हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब होगी देखो challenges of teaching language in a diverse classroom. तो यहाँ पे कक्षा कक्ष में बहुभाषिकता एक चुनौती के रूप में देखी जाती है। बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, ठीक है। किसी भी लैंग्वेज को क्लासरूम में सिखाने के लिए हमें बहुत सारे चैलेंजेस देखने को मिलते हैं। तो वो चैलेंजेस वन बाई वन करेंगे, क्या क्या चैलेंजेस देखने को मिलते हैं हमें। पहला जो चैलेंज होता है effect of a religion language on children. तो यहाँ पे बच्चों पर क्षेत्रीय भाषाओं का प्रभाव पड़ता है। क्लियर है कैसे? India is a multilingual country, जो भारत है क्या है, बहुभाषी देश है, आपको पता होगा। और डिफरेंट रिलीजन यहाँ पे क्या होते हैं, विभिन्न क्षेत्रों की जो है विभिन्न विभिन्न जातियों के बच्चे आते हैं, ठीक है, विभिन्न विभिन्न भाषाएं बोली जाती हैं उनके द्वारा। तो वहाँ पे उन बच्चों को लैंग्वेज सिखाना अपने आप में एक चुनौती होती है। तो पहला, पहली जो चुनौती हो जाएगी effect of religion language of on children. उसके बाद जो आपकी सेकंड जो आपका चैलेंज हो जाएगा वो हो जाएगा challenge of a deploying linguistic skill in student. Student में भाषाई कौशल विकसित करने की चुनौती होती है कि उनमें किस तरह से उस लैंग्वेज का जो है विकास किया जाए, उसको किस तरह से डेवलप किया जाए। तो इस प्रकार की भी चुनौती वहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, छात्रों को भाषा कौशल के विकास में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। आई होप की पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा, है ना। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट जो पॉइंट रहेगा challenge of multiple language of teacher. तो यहाँ पे जो शिक्षक होता है उसको अगर जो है डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज का ज्ञान नहीं है, ठीक है, नॉलेज नहीं है, तो उसको चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। कैसे? जैसे कि एक टीचर की पोस्टिंग किसी अन्य क्षेत्र में हो जाए और वहाँ उस क्षेत्र की उसको लैंग्वेज ना आए तो फिर उसको चुनौती का सामना करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। तो ये चुनौती भी हमको देखने को मिलती है। तो यहाँ पे यही हो जाएगा, फिर teacher is asked to teach in another area for away from his area where the language that the teacher does not know then it is a challenge to be teach. तो वहाँ पे एक टीचर को क्या है, चैलेंज का सामना करना पड़ेगा कि उसकी पोस्टिंग किसी अदर एरिया में कर दी जाए और वहाँ पे उस भाषा, वहाँ पे जो है अन्य भाषा बोली जाए, जो लैंग्वेज उसको ना आती हो, तो वहाँ पे उसको लैंग्वेज सिखाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक चैलेंज का सामना करना पड़ेगा। आई होप ये पॉइंट भी क्लियर होगा।
अगला हो जाएगा lack of child interest and aptitude toward language. तो यहाँ पे क्या होगा, भाषा के प्रति बच्चों की रुचि और योग्यता का अभाव होना, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट में उसके प्रति रुचि नहीं है, ठीक है, योग्यता का अभाव है, तो वो उस लैंग्वेज को नहीं सीख पाएगा। इस कारण एक टीचर को क्या है, चुनौती का सामना करना पड़ेगा वहाँ पे, ठीक है। तो आपको क्या है, अगर किसी स्टूडेंट को क्या है लैंग्वेज सिखानी है तो उसको सबसे पहले इंटरेस्ट होना चाहिए उस चीज़ में, ठीक है, तभी वो उस चीज़ को सीख पाएगा। तो यहाँ पे इंटरेस्ट की कमी होती है, मोस्टली बच्चों में इंटरेस्ट की कमी होती है किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए, तो वहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, एक चुनौती का सामना करना पड़ता है, जो कि बहुत बड़ी चुनौती हो जाती है अपने आप में। क्लियर है? तो जब देखो आप खुद ही सोचिए, जब बच्चे का इंटरेस्ट ही नहीं है उस चीज़ में और उस लैंग्वेज को हमें सिखाना है तो हमारे लिए कितनी बड़ी चुनौती होगी, इतना बड़ा चैलेंज होगा उसको लैंग्वेज सिखाने का, है ना। ओवर ओवर क्राउडेड क्लासेस आप सभी को पता होंगे, हमारे यहाँ पे क्या होता है, क्लासेज जो है पूरी तरह से भरी हुई होती है ना। तो आपने देखा, आपको पता होगा वैसे तो जो रेशो होता है थर्टी रेशो वन का होता है, लेकिन हमारे यहाँ पे क्या करते हैं, आप जाके देखोगे थर्टी वन रेशो को कोई फॉलो नहीं करता, बहुत ही कम स्कूलों में फॉलो किया जाता है। जो क्लासेज हैं थर्टी से ज़्यादा ही स्टूडेंट मिलेंगे आपको देखने को, किसी किसी क्लास में चालीस पैंतालीस इस तरह से आपको रेशो देखने को मिलता है, चालीस पैंतालीस पचास पचपन तक। देखिए आप खुद ही समझिए, अगर थर्टी है, थर्टी फाइव है, फोर्टी है तो वो फिर ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर बच्चे हैं एक क्लास में और उन पर एक ही टीचर कार्य कर रहा है तो अपने आप में कितनी बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि एक टीचर की भी अपनी एक कैपेसिटी होती है, एक क्षमता होती है जिसके अनुसार ही वो कार्य कर पाता है। अगर इससे ज़्यादा उसको कार्य दिया जाए करने के लिए तो वो नहीं कर पाएगा, है ना। जितने कम बच्चे होंगे उनको उतने ही अच्छे तरीके से वो शिक्षा दे पाएगा। तो ओवर क्राउडेड क्लासेज अगर होंगी तो बहुत ज़्यादा चुनौती का सामना हमें करना पड़ेगा, ठीक है, हमें किसी लैंग्वेज को सिखाने के लिए। तो ओवर क्राउडेड क्लासेज भी एक चैलेंज के रूप में कार्य करती हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। है लेक ऑफ study material, अध्ययन सामग्री की कमी। अगर इन चीज़ों की कमी है, ठीक है, आपके स्कूल में, तो आप क्या है किसी भी लैंग्वेज को सिखाने के लिए आपको इस समस्या का सामना करना पड़ेगा। तो ये भी एक चुनौती के रूप में कार्य करेगी। तो ये सारे चैलेंजेस थे जो मैंने आपको समझा दिए हैं, इंपॉर्टेंट थे सारे ही मेथड जो थे आपके teaching language in a diverse classroom, जो क्लासरूम में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, टीचर के जो चैलेंजेस रहेंगे वो सारे चैलेंजेस हमने यहाँ पे कर लिए हैं। उसके उसके बाद करेंगे लर्निंग डिसऑर्डर, जो कि इंपॉर्टेंट है। इस बार अच्छे से आपका मेंशन कर दिया है कि डिसऑर्डर आएंगे english padagogy में भी, हिंदी में भी और आपके सीडीपी साइकोलॉजी में भी। तो डिसऑर्डर कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, दो से तीन नंबर बन सकते हैं। अगर आपके जैसे कि english pedagogy में पूछ ले और एक क्वेश्चन पूछ ले आपके हिंदी Pedagogy में और एक क्वेश्चन पूछ ले आपके उसमें सीडीपी साइकोलॉजी में, तो आपके तीन नंबर बन जाएंगे आपके यहाँ पे लर्निंग डिसऑर्डर से। क्लियर है। सबसे पहला जो डिसऑर्डर रहेगा वो रहेगा आपका डिसलेक्सिया। जो डिसलेक्सिया होता है वो dyslexia is the disability with reading, ये होती है आपकी पढ़ने से संबंधित। तो इसमें क्या होता है, अगर पढ़ने से संबंधित कठिनाई बच्चे को देखने, बच्चे को हो रही है, मतलब पढ़ने में वो मिस्टेक कर रहा है, वो उल्टा सीधा पढ़ रहा है, वहाँ पे शब्दों को पहचान नहीं कर पा रहा है, सिंबल्स की पहचान नहीं कर पा रहा है, तो उसको कौन सी डिसेबिलिटी है, उसको है डिसलेक्सिया, तो उसका नाम हो जाएगा डिसलेक्सिया। तो आपको समझना है, ठीक है, आपको याद रखना है, अगर पढ़ने से संबंधित क्या है, डिसेबिलिटी है, तो वो कौन सी डिसेबिलिटी का इसका नाम रहेगा आपका डिसलेक्सिया। पढ़ने से संबंधित अगर कठिनाई बच्चे को आ रही है पढ़ने में, पढ़ा नहीं जा रहा अच्छे से, तो उसको क्या प्रॉब्लम है, डिसलेक्सिया है। क्या प्रॉब्लम है, डिसलेक्सिया है।
उसके बाद आता है डिस्ग्राफिया। डिसग्राफिया एक होता है ग्राफ, ग्राफिया का, ग्राफ का मतलब होता है लिखना, है ना। तो अगर बच्चा लिखने से संबंधित कोई गलती करता है, है ना, अच्छे से लिख नहीं पाता, तो उसको कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? डिस्ग्राफिया डिसेबिलिटी हो जाएगी। कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? डिस्ग्राफिया। क्लियर है? Dysgraphia is the disability with writing, वो होती है लिखने में। क्लियर है? Children face difficulty with spelling, spelling में मिस्टेक करता है बच्चा, है ना, बाज को सा पढ़ता है, इस तरह से उल्टा सीधा पढ़ता है किसी चीज़ को, तो दी को दा पढ़ता है, दा को दी पढ़ता है, इस तरह से, वेयर को वेयर पढ़ता है, इस तरह से उल्टा सुल्टा पढ़ता है या लिखता है। ठीक है, पढ़ना और पढ़ना से पढ़ने से संबंधित है, तो कौन सी डिसलेक्सिया, लिखने में चीज़ को गलती करा, जो पढ़ने में करा तो वो चीज़ लिखने में कर रहा है, तो कौन सी है? डिस्ग्राफिया है ना। Hand writing and they will show also difficulty in organising idea. Clear है? उसके बाद हो जाएगा आपका डिस्कैलकुलिया। कैलकुलिया कैलकुलेटर समझ लेना, मैथ से रिलेटेड रहेगी ये डिसेबिलिटी। अगर मैथ में प्रॉब्लम है बच्चे को, ठीक है, मैथ में चीज़ों को नहीं पढ़ पा रहा, समझ पा रहा है, सीख पा रहा है, कैलकुलेट नहीं कर पा रहा है चीज़ों को, तो वहाँ पे कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? वो हो जाएगी डिस्कैलकुलिया। ठीक है, तो मैथ से संबंधित अगर डिसेबिलिटी है, मैथ में प्रॉब्लम है किसी बच्चे को सीखने में, तो वो कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? वो हो जाएगी डिस्कैलकुलिया। आई होप कि आप चीज़ों को समझ रहे हो। डिस्प्रैक्सिया, ठीक है, डिस्प्रैक्सिया क्या होता है? शारीरिक कौशल से संबंधित विकार। अगर शारीरिक कौशल से संबंधित कोई विकार, किसी चीज़ को वो सीखना चाहता है, ठीक है, जैसे कि वो फुटबॉल को किक नहीं कर पा रहा है, कैच नहीं कर पा रहा है, ठीक है, वो नहीं समझ पा रहा है किस तरह से करना है, तो इस तरह से अगर शारीरिक कौशल से संबंधित कोई विकार है चीज़ों को सीखने में, तो हम उसको क्या नाम देते हैं? डिस्प्रैक्सिया। ठीक है, तो याद रखना आपका शारीरिक कौशल से संबंधित हो जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा? फिजिकल टास्क, ठीक है, तो आपका डिस्प्रैक्सिया हो जाएगा। उसके बाद आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पे देखो लिखा भी है जंपिंग, स्पीकिंग, ठीक है, इस तरह से आप अगर नहीं कर पा रहे हो जंपिंग, कूद नहीं पा रहे हो, स्पीकिंग नहीं कर रहा वो पा रहे हो, फिजिकल एक्टिविटीज जो होती हैं उनको अच्छे से ढंग से नहीं कर पा रहे हो, तो कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? डिस्प्रैक्सिया हो जाएगा। क्लियर है? अगला होता है आपका डिस्फेशिया, ये यहाँ पे गलत लिखा है, डिस्फेशिया होता है, ठीक है, डिस्फेशिया, तो ये लिख लेना डिस्फेशिया होता है। इसमें क्या होता है? बोलने से संबंधित विकार होता है। अगर अच्छे से नहीं बोल पाते हैं बच्चे, है ना, सीखने के लिए बोलना भी तो जरूरी होता है, अगर अच्छे से नहीं बोल पा रहे तो उसको कौन सी डिसेबिलिटी है? डिस्फेशिया है। कौन सी है? डिस्फेशिया। ये आप पढ़ भी सकते हो अच्छे से, मैंने लिखी हुई है सारी चीजें। ठीक है, अगली होती है आपकी डिस्मोर्फिया। इसमें क्या होता है? भ्रम की स्थिति होना, ठीक है, भ्रम होना चीज़ों में, क्लियर नहीं हो पाना कि ये है कि ये है, तो इस तरह की अगर स्थिति है चीज़ों को सीखने में, तो वो कौन सी डिसेबिलिटी हो जाएगी? डिस्मोर्फिया। एक और है, इसमें मैं लिखना भूल गई हूँ, आप पढ़ लेना अच्छे से, ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझा भी दी हैं। एक होती है फ्रेंड्स डिस्थीमिया। कौन सी डिसेबिलिटी होती है? डिस थीमिया, ठीक है, ये होती है, ये इसमें नहीं है तो ये लिख लेना आप इसको। इसमें क्या होता है, इसमें स्ट्रेस अगर होता है बच्चे को, स्ट्रेस है, ठीक है, वो नहीं पढ़ पा रहा है, स्ट्रेस ज़्यादा ले रहा है, चीज़ों को नहीं सीख पा रहा है, तो वो कौन सी डिसेबिलिटी है उसको? डिस्थीमिया, है ना। तो कहते हैं ना बच्चे मुझे बहुत स्ट्रेस हो रहा है, मैं चीज़ों को नहीं समझ पा रहा, याद नहीं रख पा रहा हूँ, तो कौन सी डिसेबिलिटी है उसको स्ट्रेस ज़्यादा लेने की? डिस्थीमिया है। कौन सी है? डिस्थीमिया है। तो ये सारी डिसेबिलिटीज मैंने करवा दी, आपके एग्जाम में जरूर आएंगी, इंपॉर्टेंट है, सीख लेना। उसके बाद करेंगे हम लैंग्वेज स्किल्स। कौन language skills, before basic language skills are, ठीक है, आपकी चार लैंग्वेज स्किल होंगी, जैसे मैंने ऊपर भी पढ़ाया था, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग। ठीक है, लिसनिंग, लिसनिंग क्या होता है? सुनना, स्पीकिंग बोलना, रीडिंग पढ़ना, राइटिंग लिखना। ये चारों हम करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आपसे जरूर पूछी जाएंगी।
ठीक है, सबसे पहले आपका द मोड ऑफ कम्युनिकेशन। तो जो आपका होता है कम्युनिकेशन करने का जो मोड होते हैं वो दो होते हैं, एक ओरल होता है, एक रिटन होता है ना। कम्युनिकेशन करके देखो, आप किसी भी चीज़ को कम्युनिकेट करना चाहते हो, किसी भी चीज़ को आ, किसी को भी कुछ भी समझाना चाहते हो, दो तरीके से समझाओगे, ओरल या तो बोल के या फिर उस चीज़ को लिख के। तो जो ओरल और रिटन होती है वो आपकी क्या होती है, कैसी स्किल्स होती है, कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं, ठीक है। और एक होती है आपकी direction of communication skill, direction of communication होती है, एक तो होती है रिस्पेक्टिव स्किल्स, एक होती है प्रोडक्टिव स्किल। जो रिस्पेक्टिव स्किल्स होती है उसमें आती है आपकी लिसनिंग और आपकी रीडिंग। देखो या यहाँ मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो आप क्या है, चीज़ों को ग्रहण कर रहे हो, हिंदी में कहते हैं इसको ग्रहणात्मक कौशल। तो चीज़ों को आप सुन के सुन के सुनकर सीख रहे हो और क्या है, पढ़कर सीख रहे हो, है ना। तो कौन से स्किल्स हो जाएंगे, रिस्पेक्टिव स्किल। जब आप चीज़ों को कैसे कैसे सीख रहे हो, सुनकर और पढ़कर। यहाँ सामने जो लिखा है उसको पढ़ भी तो रहे हो ना, साथ के साथ पढ़ भी रहे हो, और क्या है, मैं बोल रही हूँ तो आप सुन रहे हो, तो ये कौन सी स्किल्स हो जाएगी, रिस्पेक्टिव स्किल। और प्रोडक्टिव क्या हो जाएगी, देखो मैं स्पीक कर रही हूँ, बोल रही हूँ, है ना, और मैंने यहाँ पे क्या है लिख के आपको चीज़ों को बता रही हूँ, इस तरह से लिख के चीज़ों को बता रही हूँ, तो ये मैं किस तरह से आपको क्या है जो है चीज़ें बता पा रही हूँ, तो ये क्या हो जाएगी, प्रोडक्टिव स्किल, किस तरह से प्रोडक्ट कर रही हूँ आप चीज़ों को, तो ये हो जाएगी स्पीकिंग और राइटिंग। तो आपको इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो रिस्पेक्टिव स्किल्स दे दी जाएंगी, तो वहाँ पे बताइए रिस्पेक्टिव स्किल, तो लिसनिंग होगा, रीडिंग होगा, या फिर बोथ होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है ना लिसनिंग एंड रीडिंग, तो दोनों टिक कर देना। अगर इनमें से एक है, एक लिसनिंग दे दिया जाए, एक स्पीकिंग और राइटिंग दे दिया जाए, और एक दे दिया जाए नन ऑफ दी, तो वहाँ पे लिसनिंग लिख देना आप रिस्पेक्टिव स्किल, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आएंगे, मैं आपको बता रही हूँ। जैसे कि आपको प्रोडक्टिव स्किल्स पूछ ले तो बताइए स्पीकिंग होगी, रीडिंग होगी, लिसनिंग होगी या नन ऑफ दीज होगी। तो आपको पता है प्रोडक्टिव स्किल कौन सी होती है, स्पीकिंग होती है। स्पीकिंग ना दे दे आपको, राइटिंग दे दे, ये ना दे, ये दोनों दे दे आपको एग्जाम उसमें आपको ऑप्शंस में, ठीक है। तो आप कौन सी करोगे, राइटिंग। तो आपको पता होनी चाहिए कौन सी आपकी प्रोडक्टिव स्किल्स होती हैं, कौन सी आपकी रिस्पेक्टिव स्किल्स होती हैं। तो प्रोडक्टिव हो जाएंगे आपकी स्पीकिंग और राइटिंग। किसी भी चीज़ को आप क्या करोगे, किसी को बताना चाहते हो तो बोल के बताओगे या लिख कर बताओगे। इससे मैं आपको बताना चाहती हूँ बहुत कुछ, तो मैं बोल रही हूँ और मैंने लिखा हुआ है। और आप क्या है, किसी चीज़ को किसी के माध्यम से समझना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो क्या करोगे, सुनोगे मेरी बात को, और क्या कर रहे हो आप, मैंने जो लिखा है उसको पढ़ रहे हो, तो ये रिस्पेक्टिव स्किल्स हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद है हमारी लिसनिंग की सिचुएशंस। तो इंटरेक्टिव होती है लिसनिंग की सिचुएशन, एक होती है नॉन इंटरेक्टिव। इंटरेक्टिव है, ये नॉन इंटरेक्टिव है ना, तो नाम से आपको जरूर याद रखने हैं और इनको पढ़ भी सकते हो आप। उसके बाद आपका स्पीकिंग सिचुएशन, तो ये भी आपकी तीन तरीके की होती है, तो इसमें मैंने नाम ही लिखे हैं, इंटरेक्टिव, पार्शियली इंटरेक्टिव और नॉन इंटरेक्टिव। तो इंटरेक्टिव है, ठीक है, और ये आपकी क्या है, नॉन इंटरेक्टिव है, और ये आपकी पार्शियली इंटरेक्टिव है, ठीक है, तीनों याद रखना। रीडिंग हो गई दो प्रकार की, साइलेंट रीडिंग, अलाउड रीडिंग, ठीक है। साइलेंट पता है आपको, साइलेंटली आप रीडिंग कर रहे हो किसी चीज़ को, अपनी मन मन में पढ़ रहे हो, इसको क्या है, बोल बोल के पढ़ रहे हो, ठीक है। अब पढ़ेंगे हम एवोल्यूशन, जो कि इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा एवोल्यूशन। उसके बाद करेंगे एवोल्यूशन। एवोल्यूशन क्या होता है, मूल्यांकन, हिंदी में इसको कहेंगे भाषा शिक्षण में मूल्यांकन की क्या भूमिका होती है, ठीक है, एवोल्यूशन की क्या भूमिका होती है आपके लैंग्वेज में, क्लियर है। तो आपका evaluation forms integral of the whole learning process. जो भी लर्निंग सिखाने का जो भी प्रोसेस है उसको कंप्लीट होने के बाद आपका एवोल्यूशन किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है कि आपने चीज़ों को कितना सीखा है, कितना समझा है, ठीक है। ये कंटिन्यूसली प्रोसेस है, कंटिन्यू चलता है। The aim of both assessment evaluation.
असिस्टेंट एवोल्यूशन क्या होता है? आकलन करना, किसी भी चीज़ को मेजर करना कि चिल्ड्रन में कितनी कितनी एबिलिटी है उस चीज़ को सीखने की, कितनी क्षमता है। तो उस चीज़ का व्यापक रूप से हम क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, चीज़ों को समझते हैं कि इस बच्चे ने इस चीज़ को कितना सीखा है और नहीं सीख पाया तो उसने कहाँ कमी की है और उसमें हम किस तरह से सुधार कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें क्या करना होता है, एवोल्यूशन करना होता है। देखो एग्जाम लिए जाते हैं तो हमें ये चीज़ें तो जांचनी जांची जाती हैं कि इसने चीज़ों को कितना सीखा है, ठीक है, अगर नहीं सीख पाया तो क्यों नहीं सीख पाया, क्या, ठीक है, तो हम उस चीज़ में किस तरह से क्या है बदलाव करके उसको चीज़ों को समझा सकते हैं। तो इसीलिए मूल्यांकन किया जाता है। क्लियर है? आई होप कि आपको असेसमेंट समझ में आएगा। Importance of evaluation, importance of evaluation क्या हो जाएगा, तो इसमें क्या है, evaluation help the teacher to know whether the teaching methodology adopted by successfully और नॉट. तो यहाँ पे जो टीचर है समझ पाएगा कि जो उसने चीज़ों को सिखाया है वो उसके लिए कितनी कितनी सक्सेसफुल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे एवोल्यूशन होने के बाद टीचर समझ पाता है कि उसने क्या है चीज़ों को बच्चों को कितनी अच्छे तरीके से समझा पाया है, नहीं समझा पाया, उसने कहाँ कमी कर दी और कहाँ उसको क्या है बदलाव करने की जरूरत है। तो एवोल्यूशन इसलिए किया जाता है। उसके बाद if help the teacher to know how successfully student were in learning new skill, listening listening, speaking, writing और रीडिंग, ठीक है। तो टीचर की हेल्प होती है स्टूडेंट को किस तरह से लर्निंग न्यू स्किल्स के माध्यम से सिखाई जाए, तो ये एक पॉइंट हो जाए। Evaluation is also help the student to determine which area learning require more attention. तो यहाँ पे क्या होगा, आपके सारे वही पॉइंट हो जाएंगे जो मैंने अभी आपको समझाए हैं। तो हेल्प होती है यहाँ पे किस लिए, बच्चों को किस जो शिक्षण दिया है वो उसके लिए कितना यूजफुल रहा है, ठीक है, उसके लिए कितना काम आएगा, तो शिक्षण बच्चों ने लिया उसके लिए कितना यूजफुल है, उससे कितना आया है, कितनी चीज़ें उसने सीखी हैं, कितनी चीज़ें नहीं सीखी हैं। क्लियर है? जैसे मैं अभी आपके क्या है, मैंने यहाँ पे english padagogy कराई, इसके बाद मैं english pedagogy के अगर क्वेश्चंस कराती हूँ तो मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, एवोल्यूशन कर रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि आप कितने क्वेश्चंस का आंसर दे पा रहे हो, कितने क्वेश्चंस का आंसर नहीं दे पा रहे हो। तो इसीलिए आपके क्या हो जाएंगे मूल्यांकन के ये उद्देश्य हो जाते हैं कि इसीलिए मूल्यांकन किया जाता है। क्लियर है? Steps of, steps of evaluation, तो यहाँ पे क्या है, स्टेप्स रहेंगे एवोल्यूशन के, कुछ स्टेप्स रहेंगे। पहला जो स्टेप्स रहेगा, evaluation is done through a systematical approach. जो आपका एवोल्यूशन होता है सिस्टमेटिकल अप्रोच होती है। डिटरमाइन एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स, तो यहाँ पे क्या होता है, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स होती है, organise learning experience, measured behaviour change, और उसी के साथ आपका प्लेटफॉर्म टेस्ट होता है। क्लियर है? तो ये आपके स्टेप्स हो जाएंगे एवोल्यूशन के। क्लियर है? स्कूल बेस्ड असेसमेंट क्या होता है, जो स्कूल में किया जाता है, जो असेसमेंट जो है टीचर के द्वारा किया जाता है वो स्कूल बेस्ड असेसमेंट हो जाएगा। This forms of assessment is performed at the school level by teacher and educators. तो स्कूलों, स्कूल में टीचर्स के द्वारा बच्चों का किया, किया जाने वाला मूल्यांकन ही आपका स्कूल बेस्ड मूल्यांकन कहलाता है। और स्कूल में दो तरीके से असेसमेंट होता है, एक होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट, एक होता है सम्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता है, मतलब जो चीज़ें जो अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आपको साथ साथ क्वेश्चन करूँ और आप साथ साथ आंसर दें, तो ये क्या है, फॉर्मेटिव असेसमेंट है। ठीक है, फॉर्मेटिव असेसमेंट है मतलब जो चीज़ें मैं पढ़ा रही हूँ उसी के साथ साथ आपका मूल्यांकन भी कर रही हूँ कि आप चीज़ें कितनी समझ पा रहे हो या नहीं समझ समझ पा रहे हो। अगर आप क्वेश्चन का आंसर दे दे तो ठीक है, नहीं देते तो मैं आपको तुरंत वो चीज़ समझाऊँ और क्लियर करके ही आगे बढ़ूँ, है ना। तो वो होता है हमारा फॉर्मेटिव असेसमेंट। और असेसमेंट ये होता है कि मैं अपना पूरी merathon क्लास कराने के बाद आपसे क्वेश्चन करती हूँ और आपसे पूछती हूँ, तो वो होता होगा आपका सम्मेटिव असेसमेंट। तो ये दो असेसमेंट होते हैं जो स्कूल में किए जाते हैं ना, स्कूल बेस्ड असेसमेंट जो स्कूल में टीचर्स के द्वारा बच्चे का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है, उसकी योग्यता को निर्धारित करने के लिए किया जाता है, वो स्कूल बेस्ड मूल्यांकन होता है। इसके दो टाइप्स होते हैं, फॉर्मेटिव और आपका सम्मेटिव। मैंने दोनों करवा दिए हैं, इंपॉर्टेंट है, आपको याद। आगे है continuous and comprehensive evaluation, CCE. Continuous it refer to the regularity in the assessment. Did I look meet of a child continuous process, does it just should be evaluated continuously. इसमें क्या होता है, इसमें जो आपका एवोल्यूशन है कंटिन्यू चलता रहता है, व्यापक रूप से चलता रहता है ना, समग्र और व्यापक रूप से। समग्र का मतलब होता है, कंटिन्यूस का मतलब होता है कंटिन्यू निरंतर चलता रहेगा, कमरे समग्र रूप से चलता रहेगा, मतलब उसका सभी चीज़ों का क्या होगा, मूल्यांकन होगा समग्र रूप से। तो यहाँ पे क्या है, कंटिन्यू चलेगा और बीच बीच में चीज़ों का क्या करते रहेंगे हम, उन चीज़ों पर उस चीज़ को हम सुधार करते रहेंगे, मतलब पता करते रहेंगे कि बच्चों में सीखने में कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ कठिनाइयों को उनको सामना करना पड़ रहा है और किस तरह से हम चीज़ों में सुधार कर सकते हैं। तो ये सो सी सी ई एवोल्यूशन है, ये कंटिन्यू चलता रहता है, समग्र रूप से, समग्र व्यापक रूप से बच्चों पर कार्य होता रहता है। क्लियर है? तो ये हो जाएगा आपका C C E continuous and comprehensive evaluation, ये आपका कंटिन्यू चलता रहता है। उसके बाद है हमारे टीचिंग एड्स। तो टीचिंग एड्स क्या हो जाते हैं, जो आपके फर्स्ट आती है ऑडियो एड्स। ऑडियो एड्स में क्या होती है, audio with appeal only to the ears are called audio aids. Example से रेडियो, टेप रिकॉर्डर, ग्रामोफोन। तो यहाँ पे ऑडियो के माध्यम से जो चीज़ें हम सुन के चीज़ों को, भाषा को सीख रहे हैं, तो किस किस के माध्यम से भाषा को सुनकर सीखते हैं, तो रेडियो के, टेप रिकॉर्डर, ग्रामोफोन के माध्यम से हम चीज़ों को सीख, सीख भाषा को, लैंग्वेज को सीखते हैं। तो ठीक है, तो जिन चीज़ों को हम सुनकर सीख रहे हैं वो आपके ये टीचिंग material हो जाएंगे। उसके बाद विजुअल है, जिनको हम देखकर सीखते हैं, जिन, जिनसे हम जैसे कि आपके क्या हो जाएंगे, ब्लैक बोर्ड हो गए, टेक्स्ट बुक हो गए, चार्ट हो गए, मैप्स हो गए, मॉडल्स हो गए, है ना। इन चीज़ों के माध्यम से हम क्या करते हैं, कार्ड्स हो गए, ईटीसी। तो ये सारी चीज़ें, फिल्म स्ट्रिप हो गई, पिक्चर हो गई, इन सारी चीज़ों के माध्यम से हम देखकर चीज़ों को सीख पाते हैं, है ना। कोई भी लैंग्वेज है तो हम यहाँ से इन चीज़ों का यूज़ करके हम चीज़ों को, भाषा को, लैंग्वेज को सीख पाएंगे। ये भाषा लैंग्वेज में हो गई, ये साइकोलॉजी में इस तरह से सीखना, सीखने के प्रतिफल हो जाएंगे इस तरह से, ठीक है। तो ये साइकोलॉजी में, उसमें सीडीपी में क्या हो जाएंगे, सीखने के प्रकार हो जाएंगे, किस किस तरीके से हम सीख सकते हैं। एक होता है ऑडियो विजुअल एड्स, मतलब इसमें दोनों तरीके से सुनकर भी और देखकर भी चीज़ों को सीखते हैं, तो वो ऑडियो विजुअल एड्स के अंतर्गत आएंगी। जैसे कि क्या क्या हो जाएंगी आपकी, ये टेलीविजन हो गई, टेलीविजन में हमें सुनाई भी दे रहा है और दिख भी रहा है ना, सिनेमा, फिल्म, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ से हम कैसे सीख रहे हैं, कंप्यूटर के माध्यम से सुनकर भी सीखते हैं और देखकर भी सीखते हैं। तो जिन चीज़ों से हम सिर्फ सुनकर देख रहे हैं तो वो ऑडियो, जिन चीज़ों से हम देखकर सी चीज़ों को सीख रहे हैं तो वो ऑडियो एड्स हो जाएंगे, जिनसे देखकर सीख रहे हैं तो वो विजुअल एड्स हो जाएंगी, उनमें आपके क्या क्या आ जाएंगे। उसके बाद होती है ऑडियो विजुअल एड्स, इसमें दोनों तरीके की चीज़ें, मतलब देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं और तब चीज़ों को सीख रहे हैं, तब लैंग्वेज को सीख रहे हैं। जैसे कि आपके आ जाएंगे टेलीविजन, सिनेमा एंड फिल्म्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, सॉरी सुन भी रहे हैं और चीज़ों को देख के, दोनों तरीके से चीज़ों को हम सीख रहे हैं। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, टेलीविजन और हो जाएगा सिनेमा, जैसे टेलीविजन में सुनाई भी देता है और दिखता भी है ना, सिनेमा फिल्म, तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी आपकी, ऑडियो और विजुअल दोनों हो जाएंगे। आगे जो पॉइंट रहेगा प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। तो यहाँ पे प्रिंसिपल्स रहेंगे, मतलब जो टीचिंग आप कराओगे, लैंग्वेज भाषा जो आप बच्चों को सिखाओगे उसके क्या-क्या आपके प्रिंसिपल्स रहेंगे, वो चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले तो आप प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग को समझ लीजिए। और teachers learning involve the process of listening. तो जो आपकी लैंग्वेज होगी उसको सिखाने में जो इन्वॉल्व होंगी, जो प्रोसेस इन्वॉल्व होता है वो लिसनिंग होता है। लिसनिंग मीन्स होता है आपका, लिसनिंग मीन्स सुनना, स्पीकिंग बोलना, रीडिंग पढ़ना और राइटिंग लिखना। तो ये चारों कौशल शामिल होते हैं। किसी भी भाषा को आपको सिखा रहा है तो इन चारों चीज़ों के माध्यम से हम किसी लैंग्वेज को सिखा सकते हैं या फिर कोई भी बच्चा लैंग्वेज को इस तरह से सीख सकता है ना। तो learning is based on follow well defined in principles. तो इन पर जो प्रिंसिपल डिपेंड रहेंगे वो है, पहला तो है आपका मोटिवेशन। मोटिवेशन, देखो कहीं भी आप किसी बच्चे को टीचिंग, कहीं भी आप किसी बच्चे को लैंग्वेज सिखाना चाहते हो एज ए टीचर, तो मोटिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा, है ना, मोटिवेट करना। तो motivation play an important role in learning language. तो जो मोटिवेशन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले रोल करेगा आपको किसी भी लैंग्वेज को सिखाने में। तो दस लर्नर शुड बी मोटिवेटेड। तो जो आपके लर्नर है जो लैंग्वेज को सीखना चाहते हैं उनको मोटिवेट होना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो एज ए टीचर इसमें ये चीज़ें पूछी हैं, जो प्रिंसिपल्स रहेंगे आपके ये रहेंगे कि एज ए टीचर आप अपने स्टूडेंट को लैंग्वेज भाषा कैसे सिखाओगे ना, भाषा का ज्ञान आप कैसे दोगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट प्रिंसिपल रहेगा वो मोटिवेशन रहेगा फ्रेंड, कि आपके जो लर्नर्स हैं जिनको आप लैंग्वेज सिखाना चाहते हो वो सबसे पहले मोटिवेट होने चाहिए। तो मोटिवेशन प्ले करे, जो मोटिवेशन रहेगा वो प्ले करेगा an important role in learning language में। दस लर्नर्स शुड बी मोटिवेटेड। जो आपके लर्नर्स है वो मोटिवेट होने ज़रूरी है, तभी वो उस चीज़ को सीख पाएंगे। और ना सिर्फ भाषा को ही, किसी भी काम को अगर आप htet पास करना चाहते हो तो आपको मोटिवेट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आप मोटिवेट होंगे तभी अपना एग्जाम निकाल सकते हो। तो ना सिर्फ आपका मोटिवेशन आपकी लैंग्वेज सीखने में हेल्प करेगा, आपकी कोई भी काम अगर आप करना चाहते हो तो उसके लिए आपको जितने आप मोटिवेट रहोगे तभी उस काम को ईजिली आप कर सकते हो। आई होप ये पॉइंट क्लियर होगा। अगला जो पॉइंट होता है वो होता है इमिटेशन, नकल करके। The child learners his mother tongue by imitation. तो यहाँ पे क्या होता है, जो चाइल्ड लर्नर्स होते हैं, जो बच्चे भाषा को सीखते हैं, जो उनकी मदर टंग होती है वो अप, वो नकल के माध्यम से सीखते हैं। जो उनकी माता, माँ, मम्मी, पापा, घर परिवार में जो भी उसकी जो लैंग्वेज बोली जाती है, जिसको हम क्या कहते हैं, मदर टंग कहते हैं, तो वो उसको कैसे सीखता है, वो उसको कॉपी करके सीखता है, इमिटेशन के माध्यम से सीख लेता है। ठीक है, तो आपकी ये चीज़ हो जाएगी इमिटेशन। उसके बाद इंटरेस्ट, इंटरेस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कोई भी लैंग्वेज सीखना चाहते हो, अगर इंटरेस्ट नहीं है उस चीज़ में तो आप उस लैंग्वेज को नहीं सीख सकते। Teacher should be generate a great great deal of energy and interest among learner so they will, so they will pay attention to learning language. तो ये चीज़ बताई गई है कि आप एज ए टीचर आप में, आपको अपने स्टूडेंट में जो आपके लर्नर्स होंगे, जो भाषा सीखना चाहते हैं, उनके अंदर क्या जनरेट करना होगा, आपको एनर्जी इंटरेस्ट जगाना होगा, जिससे वो उस भाषा को ईजिली सीख पाएँ। तो interest more most important role play करेगा आपको किसी भी लैंग्वेज को सिखाने के लिए। कोरिलेशन होना चाहिए, ठीक है। If teaching learning of English is correlated with a real life, तो रियल लाइफ से कन्वर्ट होनी चाहिए सारी चीज़ें, तो तभी आप उस भाषा को किसी को सिखा पाएंगे। तो मेन मेन पॉइंट है आपको याद रखनी है। उसके बाद एक्यूरेसी होनी चाहिए, शुद्धता होनी चाहिए, ठीक है, किसी भी लैंग्वेज को सिखाने के लिए। The language teacher should insist on accuracy in all aspect language learning, so learners follow their teachers and consider them as a role model. शुद्धता होनी चाहिए तभी कोई लर्नर आपकी जो है लैंग्वेज को सीख पाएगा। क्लियर है ये पॉइंट भी। उसके बाद पर्पस होना चाहिए, उस चीज़ के लिए पर्पस बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी जो लर्नर रहेंगे उस लैंग्वेज को सीखेंगे। Purpose of language learning should be decided in the beginning so it become become a simple affair. तो देखो जब उनको लगेगा कि हाँ लैंग्वेज हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगी सीखनी, उसका पर्पस हो जाएगा, तभी उसे उसे वो सीखेगा इंटरेस्ट के साथ। क्लियर है? तो वो तभी डिसाइड करेगा कि हाँ इससे अगर हम ये लैंग्वेज सीख लेते हैं तो ये हमारे लिए आगे चल के हम कितना उससे हमें फ़ायदा होगा, कितनी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगी ये सारी चीज़ें। तो पर्पस होना मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा किसी भी लैंग्वेज के लिए। आगे आपका लैंग्वेज पैटर्न एज हैबिट, आदत के रूप में भाषा पैटर्न, ठीक है। तो language learning is a habit information, जो लैंग्वेज लर्निंग है वो भाषा सीखना आदत की सूचना प्रक्रिया हो जाएगी। It is a process during which various language habit are formed there listening, speaking, reading and writing. ये आपके चार चार जो क्वेश्चन हैं जिनके माध्यम से हम भाषा को सीखते हैं, किसके द्वारा, लिसनिंग, स्पीकिंग और रीडिंग और राइटिंग के द्वारा। तो ये आपका जो आदत बनी रहती है, तो इन चार क्वेश्चन के माध्यम से आप कभी भी किसी भी भाषा को ईजिली सीख सकते हैं। आगे आपकी ओरल अप्रोच, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, मौखिक रचना के रूप में कैसे भाषा को सीखोगे ओरल अप्रोच के माध्यम से। A child learners to speak his mother tongue before reading और राइटिंग। इसमें क्या होता है, जो चाइल्ड होता है, जो जैसे बच्चे को किसी को भाषा सीखनी है तो वो कैसे क्या करेगा, सबसे पहले वो स्पीक करेगा, मतलब बोलेगा अपनी मातृभाषा को, उसके बाद ही वो रीडिंग और राइटिंग करना सीखेगा। This principle should be adopted in learning and teaching a second और ए फॉरेन लैंग्वेज। तो इसका क्या मतलब रहेगा, यहाँ पे जो लैंग्वेज वो सीखेगा वो उसके लिए एक फॉरेन लैंग्वेज के, के रूप में रहेगी, लेकिन जो उसके घर परिवार फैमिली में जो भाषा बोली जाएगी वो उसकी जो भाषा रहेगी वो रहेगी उसकी मातृभाषा, मदर टंग, जो उसकी पहली लैंग्वेज रहेगी। उसके बाद किसी भी माध्यम के द्वारा जो भाषा सिखाई जा रही है, जो लर्निंग रहेगी सेकेंड लैंग्वेज की, तो वो फॉरेन लैंग्वेज के रूप में यहाँ पे आएगी। अगला रहेगा natural order of learning, listening, speaking, reading और राइटिंग। जो नेचुरल ऑर्डर होता है वो आपका सबसे पहले लिसनिंग होगी, सबसे पहले बच्चा सुनेगा, फिर स्पीक करेगा, फिर रीडिंग करेगा, फिर राइटिंग करेगा। तो ये नेचुरल ऑर्डर होता है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। एक child learner his और her mother tongue without any formal instructions. तो जो बच्चा रहेगा, जो बच्चा जो छोटा रहेगा, जो भाषा को सीखेगा, वो बिना मदर टंग की भाषा को नहीं सीख सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। तो natural order of learning should be considered while teaching English. अगला जो पॉइंट रहेगा मल्टी स्किल अप्रोच, बहुकौशल दृष्टिकोण, ठीक है। इसमें क्या होता है, सीखते या सिखाते समय सभी चार भाषा कौशलों को उचित महत्व दिया जाता है। वही जो आपके चार कौशल मैंने आपको बताए थे, सबसे पहले आपका सुनना, बोलना और उसके बाद पढ़ना, फिर लिखना। तो इन चारों कौशल का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अगला पॉइंट हो जाएगा सिलेक्शन एंड ग्रेजुएशन प्रोसेस, ठीक है। ये आपका, ये जो मैं पॉइंट करा रही हूँ ये आपके उसके लैंग्वेज पैटर्न्स और हैबिट को, जो लैंग्वेज पैटर्न करती है किसी, जो लैंग्वेज पैटर्न्स ऑफ हैबिट के आपके पॉइंट्स हो जाएंगे, सिलेक्ट हो जाएगा आपका सिलेक्शन एंड ग्रेजुएशन। क्लियर है। अब आती है आपकी टाइप्स ऑफ लिसनिंग, ठीक है। टाइप्स ऑफ लिसनिंग फर्स्ट हो गया डिस्क्रिमिनेटिंग लिसनिंग और कंप्रहेंसिव लिसनिंग। आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, बाकी इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। डिस्क्रिमिनेटिंग लिसनिंग में क्या होता है, इसमें जो बच्चा होता है, it was it was the first developed at a very early age. इसमें बच्चा जो है बहुत छोटा होता है, तो इसमें जो शब्द होते हैं, जो सेंटेंस होते हैं, उनका मतलब नहीं समझ पाता है बच्चा। लेकिन ये होती है कंप्रहेंसिव लिसनिंग, जो कहते हैं व्यापक व्यापक रूप से सुनना, तो इसमें जो है शब्दों के अर्थ भी बच्चा समझ लेता है। तो आपको डिस्क्रिमिनेटिंग और कंपेरिजन में सिर्फ इतना ही आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। क्लियर है। ये तो आपके टाइप्स ऑफ लिसनिंग हो जाएंगे। डिस्क्रिमिनेटिंग लिसनिंग होता है कंपेरिजन, इसमें शब्दों का कोई मतलब नहीं पता होता, लेकिन इसमें व्यापक रूप से सुनता है बच्चा, तो सारी चीज़ों का महत्व भी पता होता है। दूसरा होता है टाइप्स ऑफ स्पीकिंग सिचुएशंस। तो इसमें क्या होता है, इंटरेक्टिव होता है। टाइप्स ऑफ उसके बाद आपका आता है टाइप्स ऑफ स्पीकिंग सिचुएशंस। तो यहाँ पे आपके कुछ टाइप्स दिए हुए हैं जो आपके स्पीकिंग के रहेंगे, वो भी आप कर लीजिए। फर्स्ट रहेगा इंटरेक्टिव होती है, जो लैंग्वेज होती है इसमें पहली जो रहेगी इंटरेक्टिव, क्लियर है? तो पहली जो लैंग्वेज रहेगी वो इंटरेक्टिव रहेगी, दूसरी पार्शली इंटरेक्टिव रहेगी, तीसरी रहेगी नॉन इंटरेक्टिव। तो ये आपकी इंटरेक्टिव है, ये इंटरेक्टिव नहीं है, ये पार्शली इंटरेक्टिव है। आई होप ये तीनों पॉइंट आप याद रख लेना। है उसके बाद आती है आपकी डायग्नोस्टिक टीचिंग और आपकी रिमीडियल टीचिंग। उसके बाद आपकी वीडियो खत्म हो जाएगी। और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो। बहुत मेहनत लगती है आप सभी के लिए कंटेंट प्रिपेयर करना और एक ही वीडियो में पॉसिबल ना पाना इस चीज़ को कि आपके सारे टॉपिक ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएँ। तो मैंने कोशिश की आपके सभी टॉपिक एक ही वीडियो में कवर कराने की, ठीक है, एक कंप्लीट रिवीजन कराने की। तो आप इस वीडियो अगर आप चाहते हो रिवीजन करना, PDF अगर आप प्राप्त करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, मैं WhatsApp नंबर फिर से लिख देती हूँ यहाँ पे seventy nine eighty eight zero eight seven seven four eight पर मैसेज करना है, ठीक है। और जैसे ही आप मैसेज करते हो तो मैं ये PDF आपको सेंड कर दूंगी। उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा, जिसमें ना सिर्फ आप इंग्लिश की PDF मिलेगी, साथ में आपको हिंदी की PDF, हिंदी padagogy की PDF और सीडीपी साइकोलॉजी की PDF भी मिलेगी। तो ये तीनों PDF आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएंगी, जिससे क्या है, एग्जाम से पहले एक बार एक दो बार आपको वीडियो देखनी है, चीज़ों को समझना है और एग्जाम से पहले आपको मोटे मोटे उस PDF के थ्रू अपना रिवीजन कर लेना है, ठीक है, जिससे आप चीज़ों को ना भूलें। इन तीनों ही PDF में मैंने कंप्लीट आपका निचोड़ दिया है, सारी चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। और आपकी merathon क्लासेस के माध्यम से इन पीडीओ इन पीडीएफ्स को मैंने पढ़ाया है, बहुत मेहनत की है, कंटेंट को प्रिपेयर किया है, जिससे आप क्या है कम समय में बेहतरीन तैयारी कर पाएँ, ठीक है। तो लास्ट रहेंगे आपकी डायग्नोस्टिक टीचिंग और आपकी रिमीडियल टीचिंग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। आपका डायग्नोस्टिक टीचिंग क्या होती है और आपकी क्या, ये आपकी रिमीडियल टीचिंग क्या होती है। देखिए सबसे पहले समझेंगे डायग्नोस्टिक टीचिंग क्या है। हिंदी में इसको कहते हैं निदानात्मक शिक्षण, इसको, और इसको कहते हैं हम क्या, उपचारात्मक शिक्षण, ठीक है। तो निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण हिंदी में भी आएंगे और इंग्लिश में भी आएंगे और सीडीपी साइकोलॉजी में भी आएंगे। क्लियर है? तो तीन से चार नंबर दिलाएंगे, अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से चीज़ों को समझ लेना। तो सबसे पहले समझेंगे डायग्नोस्टिक टीचिंग क्या होती है, है ना, जो आपका निदानात्मक शिक्षण होता है क्या होता है। तो diagnosis means to know the case. यहाँ पे क्या होता है, निदान का अर्थ होता है, डायग्नोस का अर्थ होता है जानना, ठीक है, जानना, यानी यहाँ पे जो बच्चों की कमियां हैं, कठिनाइयां हैं चीज़ों को सीखने में, उनका पता लगाया जा पता लगाया जाता है, चीज़ों को डायग्नोस किया जाता है, है ना। कमियों का पता लगाना, डायग्नोस करना, चीज़ों का पता लगाया जाएगा कि बच्चों में क्या कमियाँ रही हैं, क्या कठिनाइयाँ रही हैं, और उसके बाद उनका उपचार किया जाता है, जिसको कहते हैं हम रिमीडियल टीचिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, रिमीडियल टीचिंग में बच्चों की कमियों का पता लगाने के बाद उसका समाधान किया जाता है और फिर उसका क्या होता है, उपचार होता है। जैसे कि डॉक्टर के पास हम गए, है ना, वहाँ पे क्या है, पहले डॉक्टर ने बीमारी को जाना, है ना, टेस्ट वगैरह किए, बीमारी को जाना कि क्या बीमारी है, क्या वजह से इसको प्रॉब्लम हो रही है, उसके बाद दवाई दी, फिर क्या किया, उपचार किया। तो पहले क्या है, जानेगा और फिर उपचार करेगा। तो पहले जाना तो निदानात्मक शिक्षण, डायग्नोस्टिक टीचिंग, और उपचारात्मक शिक्षण हो जाएगा रिमीडियल टीचिंग। उपचार किया, रिमीडियल टीचिंग की। तो पहले क्या है, जानेगा, उसके बाद रिमीडियल टीचिंग होगी, मतलब बच्चे की कमियों का पता लगा के उनका समाधान करेगा। तो ये दोनों टीचिंग मैंने आपको समझा दी है।
डायग्नोस का मतलब होता है जानना, कठिनाइयों का पता लगाएगा। रिमीडियल का मतलब होता है उपचार करना, चीज़ों को खत्म करेगा। क्लियर है? तो ये आपके हो जाएंगे दोनों टीचिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो यहीं खत्म होगी। कंप्लीट मैंने english merathon कंप्लीट कराने की कोशिश की है, ठीक है। एक शॉर्ट फॉर्म में मैंने चीज़ों को समझाया है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता देना। बहुत मेहनत के बाद ये वीडियो बनी थी। और बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैम कब होगी, कब बनेगी, तो पहले PDF भी बनाई थी, चीज़ों को सिलेक्ट किया था और फिर मैंने यहाँ पे आपके सामने merathon लाई है। तो आप वीडियो एक लाइक तो ज़रूर बनता है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने फ्रेंड्स पे शेयर कर देना जिन्होंने htet का फॉर्म भरा है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे आने वाली वीडियोस भी आप सभी को मिलती रहे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, और PDF चाहिए तो मैसेज ज़रूर कर देना। Thank you friends.